स्वागत है आपका आपके अपने ही YouTube channel market scientist में। और आज के इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं tata power स्टॉक के बारे में। इस स्टॉक के चार्ट को डिस्कस करें इससे पहले जितने भी इस स्टॉक में न्यूज हैं सभी न्यूज को वन बाय वन डिस्कस करेंगे। तो सबसे जो हमने इस समय जो न्यूज सुना था उड़ीसा में 5000 करोड़ के कैपेक्स की न्यूज, ये नियर अराउंड 15 सितंबर की है। ये न्यूज़ ऑलरेडी हमने डिस्कस कर रखा है, ये उड़ीसा की न्यूज़ है। और इसके बाद यहाँ इस समय दिखाऊं, इलारा कैपिटल ने इसके टारगेट 258, 260 के दिए हैं, जो इजीली आपको with in 15 days to 20 days के अंदर दिख सकता है अगर ये स्टॉक थ्री टू थर्टी two hundred thirty two के ऊपर सस्टेन करता है तो इस टारगेट को इग्नोर करेंगे। इसके बाद यहाँ दिखाऊं, ये इस समय एक ब्रेकिंग न्यूज ट्रेंड हो रही है, जो न्यूज कल की यस्टरडे की न्यूज है। और यहाँ देखेंगे Tata power to develop around one ten thousand megawatt clean energy capacity next five year में राजस्थान के अंदर लगाने जा रही है। यहाँ आप न्यूज को देखेंगे जिसमें जो टेन थाउजेंड सोलर मॉड्यूल के अंदर आप देखेंगे, जिसमें सोलर मॉड्यूल और सोलर सेल मैन्युफैक्चरिंग प्लांट लगाने की बात कही जा रही है। यहाँ आप देखेंगे it's plan to develop eight eight thousand megawatt utility scale product और वन थाउजेंड मेगावाट सोलर रूफ, और देखेंगे तो 1.5 लाख सोलर पंप लगाने की काम करने वाली है नेक्स्ट फाइव ईयर में। जिसमें देखेंगे कि जो मैंने आपको हेडिंग बताया develop around ten thousand megawatt renewable energy capacity, जिसमें सोलर एनर्जी भी आने वाला है। और राजस्थान के अंदर जो ये tata power है वो कंटिन्यूअस काम करते हुए दिख रही है। और इसमें देखिए तो ओवरऑल जो एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगा नेक्स्ट फाइव ईयर में नियर अराउंड एट थाउजेंड तक के, और इस समय देखें तो मोर देन 4500 एम्प्लॉयमेंट इस कंपनी ने राजस्थान के अंदर प्रोड्यूस कर दिया है। ओवरऑल जो व्यू है वो देखेंगे, जो इसके एमडी और सीईओ हैं प्रवीण सिन्हा, वो काफी एक विजनरी पर्सन है। और देखेंगे both in term of potential what has been done so far, Rajasthan has today emerge a role model to produce green energy. और ग्रीन एनर्जी के सेक्टर में ये रियली बात है जो राजस्थान देखेंगे as a emerge role model के रूप में आते हुए दिखा है। इसके इस समय देखेंगे राजस्थान और उड़ीसा ये काफी बेहतर करते हुए, पहला राजस्थान भी और साथ में उड़ीसा भी ये देखेंगे काफी बेहतर करते हुए नजर आ रही है। इसके साथ ही समय इस स्टॉक के अगर एवरेज वॉल्यूम को देखें तो यहाँ देखेंगे स्टॉक ने 251 के हाई बनाए आप जो थ्री मंथ के ओवरऑल ट्रेंड को देखें और जो वीक रहा वो 210 का रहा। और हमने कहा कि जब भी आप देखें इसका नॉर्मल जो वॉल्यूम है वो near around one to two CR के आसपास का रहा है, लेकिन जब ये हाई बना इससे पहले देखेंगे कि स्टॉक में जो वॉल्यूम रहा वो सिक्स सीआर के आसपास का रहा। और जब भी कोई स्टॉक एक हायर वॉल्यूम के साथ ब्रेकआउट करता है उसके बाद अगर उसका वॉल्यूम कम हो या ज्यादा उसको नहीं देखना है, लेकिन अगर इस प्राइस के ऊपर सस्टेन नहीं करता है मिनिमम टू डेज तो आप मान करके चलिए कि यहाँ से डिस्ट्रीब्यूशन शुरू होगा और यहाँ से एक डाउन ट्रेंड आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ देखेंगे 247 के क्लोजिंग के बाद कंटिन्यूअस डाउन ट्रेंड रहा और स्टॉक ने 247 से 210 तक के लेवल्स बनाए। ये आपको ट्रेंड को समझने का एक आसान तरीका है। और इस समय अगेन वॉल्यूम देखेंगे तो वन टू टू सी आर के आसपास ट्रेड होते हुए दिख रहा है। तो आई होप आप इस पॉइंट को काफी आसानी से समझ पा रहे होंगे। मेरा हमेशा ये मानना है कि जितने बेहतर तरीके से जितने आसान भाषा में समझा पाऊं वो बेहतर मेरे लिए रहने वाला है। यहाँ देखेंगे लास्ट को लास्ट मंथ में भी हमने देखा कि यहाँ चार म्यूचुअल फंड आप देखेंगे, चार म्यूचुअल फंड यहाँ टाटा आर्बिट्रेज, एचडीएफसी, एसबीआई और आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल ने एड ऑन करा था। और इसके साथ जो लास्ट मंथ देखेंगे सितंबर में तो तीन म्यूचुअल फंड के द्वारा एसबीआई, एचडीएफसी और कोटक ने ऐड किया, बाकी सभी म्यूचुअल फंड सेल करते हुए सेल करते हुए दिखे हैं। इसके साथ ही यहाँ मैं आपको दिखाऊं टेक्निकली स्टॉक पिछले वन वीक में एक ट्रेंड पॉजिटिव दिखा, लेकिन उसके बाद देखेंगे कि ट्रेंड नेगेटिव दिख रहा है। हालांकि ये जो सेक्टर है एनर्जी सेक्टर, वो भी देखेंगे तो इस समय डाउन ट्रेंड में ट्रेड होते हुए दिख रहा है। डिलीवरी से स्टॉक के देखें तो नियर अराउंड थर्टी परसेंट तक की डिलीवरी दिख रही है और सारे अपडेट्स हमने ऑलरेडी डिस्कस कर रखे हैं। यहाँ इसके चार्ट को दिखाऊं तो पिछले लगभग सिक्स टू एट मंथ से देखें तो ये कंसोलिडेट फॉर्म में ट्रेड हो रहा है। तो इस समय जो ट्रेडर हैं उनके लिए यहाँ देखेंगे ये एक सपोर्ट बनते हुए दिख रहा है और मार्केट अगर आ, काफी सेलिंग प्रेशर चूंकि ग्लोबल देखने को मिल रहा है तो 200 और 215 का प्राइस एक बाइंग अपॉर्चुनिटी है जिनका horizon more than three to five month है। और जो एक स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट है वो 252 के ऊपर ही दिखेगा। जब तक ये स्टॉक 252 के ऊपर नहीं देखता है तब तक ये रिमेन कंसोलिडेट चलने वाला है। इजीली मैं इसको अगर वीकली चार्ट में आपको दिखाऊं तो आप बेहतर तरीके से समझ पाएंगे कि लास्ट टाइम स्टॉक ने आ, काफी कंसोलिडेशन, एक लंबा कंसोलिडेशन हमने इस स्टॉक के अंदर देखा था। यहाँ आप कंसोलिडेशन देखेंगे तो एक ह्यूज कंसोलिडेशन हमने देखा था। वो कंसोलिडेशन लगभग 2013 से देखें तो 2021 तक near around seven to nine year के आसपास का कंसोलिडेशन रहा था।
इस समय अगेन देखेंगे स्टॉक एक कंसोलिडेट फॉर्म में है, लेकिन कंसोलिडेशन के बाद स्टॉक ने 200 परसेंट तक के रिटर्न्स दिए हैं। तो शॉर्ट टर्म ट्रेडर इसको इस समय इग्नोर कर सकते हैं, काफी स्लो मूविंग स्टॉक है। और अगर ये 252 के लेवल को के ऊपर सस्टेन करता है तो इमीडिएट अगर यहाँ से 100 परसेंट रिटर्न भी देखते हैं तो यहाँ से आप इजीली मान करके चलिए कि 500 प्लस तक के लेवल्स दिख सकते हैं, लेकिन मेक श्योर कि इसका क्लोजिंग 252 के ऊपर होना चाहिए। शॉर्ट टर्म ट्रेडर इग्नोर करें, लॉन्ग टर्म निवेशक इस स्टॉक में बने रहें, क्योंकि इस स्टॉक में अगर 100 परसेंट रिटर्न इस प्राइस से देखें, लास्ट टाइम कंसोलिडेशन के ब्रेकआउट के बाद हमने नियर अराउंड 200 परसेंट तक के रिटर्न देखें। यहाँ से अगर 252 के नियर प्राइस से आप 100 परसेंट रिटर्न भी देखते हैं तो 500 के आसपास का टारगेट निकल के आता है। आई होप ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव रहा और कुछ लर्निंग रही, लेकिन ध्यान रखें कि इस कंसोलिडेशन को जब तक ब्रेक नहीं करें तब तक थोड़ा बाइंग करने से बचेंगे बल्क क्वांटिटी में। Thank you. इसके बाद भी कुछ क्वेरी हो तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर पूछ सकते हैं।